अस्ट्रेलिया फते के बाद अब बारी है इंग्लेंड से घरेलू सिरीज की कोरोना काल के बाद ये पहले बार होगा जब भारती ये सरजमी पर कोई क्रिकेट टूर्नमेंट या सिरीज खेली जाएगी भारत और इंग्लेंड चार टेस्ट मैचों की सिरीज के लिए आमने सामने होंगे और पहले दो टेस्ट मैच चिन्नई में खेले जाएंगे पर इस सिरीज की शुरुआत से पहले तमिलनाडू क्रिकेट असोसियेशन की ओर से जो खबरें आ रही हैं वो भारतीय क्रिकेट फैंस के लिए कुछ खास अच्छी नहीं है ताजा जानकारी के मुताबिक चिन्नई में होने वाले सिरीज के दोनों टेस्ट दर्शकों के बगैर यानि की खाली स्टेडियम में खेले जाएंगे तमिलनाडू क्रिकेट असोसियेशन ने अपने सभी मेंबर्स को ये बता दिया है कि टेस्ट मैच के दोरान धर्शकों के इंट्री नहीं होगी उसने ये फैसला तब लिया जब भारत सरकार सभी आउटडोर गेम में 50 फीसद धर्शकों के अनुमती दे चुकी है चिन्नई में पहला टेस्ट मैच 5 फरवरी से 9 फरवरी के बीच खेला जाएगा जबकि दूसरा टेस्ट मैच का आयोजन 13 फरवरी से 17 फरवरी के बीच होगा 20 जनवरी को TNCA के सेकरेटरी आर रामस्वामी ने अपने असोसियेशन के सभी सदस्यों को ये कहा कि BCCI के सुरक्षा प्रकरणों को देखते हुए हमें किसी भी तरह का रिस्क उठाने से बचना चाहिए हम सीरीज के दोरान खिलाडियों की सुरक्षा से खिलवार पिल्कुल नहीं कर सकते ऐसे में बोर्ड के निर्देशा अनुसार पहले दो टेस्ट खाली स्टेडियम में ही कराय जाएंगे मतलब कि सिर्फ दर्शकों के ही एंट्री पर पहन नहीं होगा बलकि उनके लावाग गेस्ट और उप कमीटी के सदस से भी मैच देखने नहीं आ सकेंगे TNCA का ये कदम सरकार के उस फैसले के बाद उठाय गया जिसमें सभी सुरक्षा मापदंडो को अपनाते हुए 50 फीसद दर्शकों की स्टेडियम में एंट्री की इजाज़त दी गई सरकार का फैसला सभी आउट्डोर स्पोर्ट्स के लिए लागू है बरहाल TNCA माने या ना माने पर गुजराद क्रिकट असोसियेशन अपने मोटेरा स्टेडियम के कुछ हिस्सों को दर्शकों के लिए खोलने वाला है गुजराद क्रिकट के एक सीनिया रधिकारी ने क्रिक इन्फो से बाच्चीत में कहा कि उनकी प्लैनिंग 20 से 30 फीसद दर्शकों को स्टेडियम एंट्री देने की है भारत इंगलेंड के बीच सीरीज के आखरी दो टेस्ट मैच एहमदाबाद में होंगे फीसरा टेस्ट पिंक बॉल टेस्ट होगा जो दूदिया रोश्णी में 24 फरवरी से 28 फरवरी के बीच खिला जाएगा जबकि सीरीज का आखरी टेस्ट मैच 4 मार्च से 8 मार्च के बीच होगा इस खबर पर आपके क्या प्रतिक्रिया है हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं साथी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों की अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा डिजिटल फ्लैटफॉर्म टीवी नाइन भारत वर्स झाल झाल